इस पर्टिकुलर वीडियो में इंडिया और Taliban के रिस्पेक्ट में दो इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल इवेंट्स के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। पहला जियोपॉलिटिकल इवेंट यह है कि इंडिया ने अपनी पहली Official meeting करी है Taliban के साथ। इनफॉर्मल टॉक्स पहले दोहा में हो चुकी हैं, बट पहली Official meeting Taliban में, और वो भी Taliban के एक ऐसे लीडर के साथ जो इंडिया की आईएमए एकेडमी का पास आउट है। और ये मीटिंग Taliban ने बुलाई थी, सबसे खास बात ये। तो एक तो इसके बारे में बात हो रही है। दूसरा, एक resolution 2593 United Nation Security Council में पास कराने की कोशिश की गई। जो 13 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, जो 15 मेंबर्स हैं सॉरी, उनमें से 13 मेंबर्स ने इस resolution में फेवर में वोट किया और दो मेंबर्स एज एक्सपेक्टेड Russia और China यहाँ पे एब्सटेन कर गए। जबकि Russia China से बहुत बातचीत करने की कोशिश की गई और यहाँ पे Taliban के ऊपर कोई सैंक्शंस नहीं लगाए जा रहे थे, बस Taliban के ऊपर ये प्रेशर डाला जा रहा था कि आप लोगों को राइट्स दो, आप परेशान मत करो, ह्यूमन राइट्स का ध्यान रखो। लेकिन उसके बावजूद Russia China पीछे हट गए। मतलब ये बात जो मैं आपसे अब तक कहता चला आ रहा था कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल किसी काम का नहीं है, एकदम बकवास बॉडी है, यहां आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि यहां पे सिर्फ मतलब के बेसिस पे बात होती है, किसी ना किसी का मतलब आता है और वो रोड़ा डाल देता है। और यहाँ पे Russia और China ने एब्सटेन, एब्सटेन इसलिए किया, पता है क्यों? क्योंकि किसी भी प्रकार का एक्शन नहीं लिया जा रहा था यहाँ पे Taliban के अगेंस्ट। अगर एक्शन लेने की बात की जाती ना तो ये लोग इस पे वीटो भी मार देते Russia China. अब यहाँ पे Russia China ने वीटो सॉरी एब्सटेन क्यों किया है, ये रीजन मैं आपको बताऊंगा और आपको रीजन बड़े हंसी वाले लगेंगे। इससे पता चलेगा कि ये कैसी सांप कंट्रीज हैं दोनों, Russia और China. तो इन दोनों चीजों के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि Official meeting में क्या हुआ। तो देखिए, इंडिया के जो एम्बेसडर हैं to Qatar, India's envoy to Qatar Deepak Mittal साहब, ये मिले शेर मोहम्मद अब्बास स्टैनकजाई से। Taliban का जो पॉलिटिकल ऑफिसर दोहा में, कतर में, उसके जो बॉस हैं शेर मोहम्मद अब्बास स्टैनकजाई, ये वही पर्सन है जो कि इंडियन मिलिट्री एकेडमी का पास आउट है, जिसके ऊपर कुछ दिन पहले काफी न्यूज में भी था, मैंने वीडियो भी बनाई थी। तो ओवरऑल Taliban ने यहाँ पे बुलाया इंडिया को ऑफिशियल टॉक्स के लिए और उनके कहने पे दीपक मित्तल जो कि हमारे इन्वॉय है टू कतर, वो जाके यहाँ पे स्टैनकजाई से मिले। ये मीटिंग कहाँ पे हुई? तो दोहा में जो इंडियन एम्बेसी हुई, एम्बेसी है, वहां पे मीटिंग हुई, उसको खुद मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कंफर्म किया। अब यहाँ पे बातचीत क्या हुई? देखिए, ऐसा नहीं है कि हम लोग खुद ही Taliban के साथ बातचीत करना चाहते हैं, Taliban भी बहुत लंबे समय से इंडिया के साथ बातचीत करना चाह रहा है। जब इंडिया अपनी एम्बेसी पर्सनल्स को इवैक्यूएट कर रहा था अफगानिस्तान से, तो अब ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है कि खुद स्टैनकजाई ने बैक एंड चैनल से इंडिया को कॉन्टैक्ट करके एम्बेसी की जो खाली करना था ना, जो वैकेंट करना था, उसको रोकने की कोशिश की थी। बट इंडिया को भरोसा नहीं आया, कल की डेट में हमारे किसी एम्बेसी स्टाफ को मार दिया जाता तो अलग हमारी सरकार यहाँ पे ह्यूमिलिएट होती, फिर हमारी सरकार के ऊपर इल्जाम लगाया जाता, ठीक है, कि भाई तुम ठीक से काम नहीं करते हो, ये नहीं करते हो, वो नहीं करते हो।
तो ओवरऑल ये जो हमारे एम्बेसडर साहब हैं, इन्होंने स्टेनकजाई से पूछा कि देखिए भाई, जो भी इंडियन नेशनल्स आपके देश में फंसे हुए हैं, जो भी अफगान नेशनल्स स्पेशली माइनॉरिटीज आपके देश में फंसी हुई हैं, क्या वो इंडिया आ सकती हैं? क्या आप उनको बाद में ट्रेवल करने दोगे? क्या कल की डेट में हमारे इंडियंस अगर अफगानिस्तान जाते हैं कि वो सेफ है कि नहीं है? फिर ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे जो हमारे एम्बेसडर साहब हैं मित्तल साहब, उन्होंने जैश ए मोहम्मद और जो लश्कर तैयबा की प्रेजेंस है अफगानिस्तान के अंदर, उसके ऊपर भी बातचीत की होगी स्टेनकजाई से। फिर इन चीज़ों के बारे में भी बात की होगी कि भाई अफगानिस्तान के सॉइल को एंटी इंडियन एक्टिविटीज या टेररिज्म में किसी भी प्रकार से इस्तेमाल नहीं करना है। और इन सब चीज़ों को लेके ओवरऑल एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है स्टेनकजाई की तरफ से। तो ये एक छोटी सी न्यूज़ है। देखिए इस प्रकार के बहुत सारे डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट आगे आने वाले समय में होने वाले हैं। ये बस एक छोटी सी न्यूज़ है। इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है? क्योंकि पहली बार फॉर्मली यहाँ पे इंडिया ने Taliban के साथ मीटिंग की है। और सबसे खास बात यह कि Taliban के कहने पे हुई है मीटिंग, इंडियन एम्बेसी में हुई है। जो आज का दूसरा जियोपॉलिटिकल वाला टॉपिक है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है। इंडिया की प्रेसिडेंसी के अंदर UNSC ने एक resolution अडॉप्ट किया 2593। तो ये 2593 resolution याद रखना, पीसीएस टाइप के वन लाइनर में पूछा जा सकता है। अभी इस resolution में चाइना और Russia ने एब्सटेन किया है। इस resolution में था क्या? क्या Taliban के खिलाफ कोई एक्शन लिया जा रहा था? क्या कोई सैंक्शंस लगाए जा रहे थे? क्या कोई मिलिट्री एक्शन ऑथराइज किया जा रहा था? ऑब्वियस सी बात है नहीं, मिलिट्री एक्शन क्या ही ऑथराइज होगा जब फोर्सेस वहां से बाहर निकल गई हैं। तो यहाँ पे अफगानिस्तान के अगेंस्ट ये resolution अडॉप्ट करके अफगानिस्तान को ये बोला जा रहा है कि भाई आप अपने देश को इस्तेमाल नहीं करेंगे टेररिज्म को फैलाने के लिए। जो भी आपके देश में अफगान्स आपके देश से बाहर निकलना चाहते हैं, दूसरे देश के नागरिक आपसे बाहर निकलना चाहते हैं, आप उनको बाहर निकलने देंगे। और इस पर्टिकुलर resolution को 15 जो UNSC के मेंबर्स हैं, जिसमें 5 परमानेंट है और 10 नॉन परमानेंट है, तो टोटल 15 मेंबर्स में से 13 मेंबर्स ने इसको स्पॉन्सर किया, सपोर्ट किया। फ्रांस, यूके, यूएस, इंडिया सबने सपोर्ट किया। केवल दो ऐसे मेंबर्स थे, Russia और China, जिसने यहाँ पे वोट नहीं डाला, इन्होंने एब्सटेन किया। और सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि इनको समझाने की बहुत कोशिश की गई। जो US ambassador to the UN है ना, लिंडा लिंडा थॉमस ग्रीनफील्ड, इन्होंने भी बैक एंड से चाइनीज और रशियन ऑफिशियल से बात करने की कोशिश की गई। हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी साहब हैं हर्षवर्धन श्रृंगला साहब, इन्होंने भी बैक एंड से रशियन और चाइनीज ऑफिशियल से बातचीत की। बातचीत करने के बाद भी इस प्रपोजल के ऊपर Russia और China का अप्रूवल नहीं ले पाए। मतलब Russia और China इस हद तक Taliban के प्रति अपना प्रेम दिखा रहे हैं कि भाई टेररिज्म को रोकने के जो resolution है ना, उस पर भी वो अपनी हामी नहीं भर रहे हैं। हालांकि उन्होंने वीटो नहीं किया। वीटो क्यों करेंगे? देखिए वीटो एक एक्सट्रीम स्टेप होता है। वीटो तो तब करेंगे ना वो लोग जब ऑब्वियस सी बात है Taliban के खिलाफ कोई एक्शन या फिर कोई सैंक्शन लगाया जा रहा होगा। यहां तो बस Taliban के अगेंस्ट एक स्टेटमेंट जारी हो रहा है, उस स्टेटमेंट पे भी अपनी हामी नहीं भरी Russia और China ने। अब सवाल उठता है कि हामी क्यों नहीं भरी, यहाँ पे क्या पॉइंट है Russia का China का कि उन्होंने हामी नहीं भरी। तो देखिए इस पर्टिकुलर resolution में ओवरऑल ये जो काबुल एयरपोर्ट के ब्लास्ट हुए थे इनको यहाँ पे क्रिटिसाइज किया गया है।
जो Taliban की हैंडलिंग रही है ओवरऑल आपकी अफगानिस्तान के अंदर, उसको क्रिटिसाइज किया गया है। तो रशिया ने बोला कि हम समझते हैं कि भाई इमिनेंट अटैक्स हुए हैं इसलिए यहाँ पे ये resolution लाया जा रहा है, पर इतनी जल्दी resolution लाने की जरूरत क्या है। चाइना का भी यही बोलना है कि इतनी इमरजेंसी बेसिस पे resolution लाने की जरूरत क्या है। इन गधों को जाके कोई बताओ कि इमरजेंसी बेसिस पे resolution नहीं लाएंगे, इतने लोग वहां पे मर रहे हैं, बम फट रहे हैं, भाई मिलिट्री पर्सनल्स मर रहे हैं, ठीक है, मतलब सौ डेढ़ सौ लोगों का मरना इनके लिए कोई मैटर ही नहीं करता। फिर उसके बाद रशिया का यहाँ पे क्या बोलना है कि भाई आपका फोकस आईसिल जैसे ग्रुपों के ऊपर ज्यादा होना चाहिए, और ये जो ईस्ट तुर्किस्तान वाला मूवमेंट है, ये जो ETIM है ना, ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, इसके ऊपर ज्यादा होना चाहिए। जो मेन बवाल है वो आईसिल और ETIM जैसे ऑर्गेनाइजेशंस बना रहे हैं, तो इनके ऊपर आप ज्यादा बोलो ना, आप तो Taliban पे यहाँ पे फोकस कर रहे हो। मतलब रशिया और चाइना कैसे ना कैसे करके Taliban के खिलाफ जितने भी प्रकार के स्टेटमेंट्स उसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली ब्लॉक करेंगे। यहाँ पे एब्सटेन करके उन्होंने यही किया है। इंडिया के ऑफिशियल्स ने, यूएस के ऑफिशियल्स ने, पॉसिबली बाकी कंट्रीज के ऑफिशियल्स ने भी रशियन और चाइनीज ऑफिशियल से बैक एंड से बात करके उनका अप्रूवल लेने की कोशिश की होगी इस पर्टिकुलर resolution पे, बट वो एब्सटेन कर गए। इतनी बातचीत के बाद भी उन्होंने एब्सटेन किया, इसके अगेंस्ट वोट नहीं किया, यही बहुत बड़ी बात है। तो एब्सटेन करके रशिया और चाइना ने साफ-साफ Taliban को यह सिग्नल भेज दिया है कि हम आपके साथ हैं पूरी तरीके से। ओवरऑल ब्लाइंड सपोर्ट नजर आ रहा है यहाँ पे रशिया और चाइना का किसकी तरफ, Taliban की तरफ। तो मतलब सिक्योरिटी काउंसिल जैसे फालतू ऑर्गेनाइजेशन, फालतू ही बोलूंगा मैं यहाँ पे, जहां पे कंट्रीज अपने मतलब के हिसाब से चीजों को वीटो करके जो सही चीज है उसको भी ब्लॉक कर देती हैं। यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई एक्शन नहीं हो रहा है, बट Taliban के ऊपर कम से कम प्रेशर तो पड़ता सही चीज करने के लिए, वो भी नहीं डालने दिया यहाँ पे रशिया चाइना जैसी कंट्रीज ने। रशिया ने ये बोला कि थोड़ा और इसके ऊपर बातचीत होती, थोड़ा लेट इसको अगर अडॉप्ट किया जाता तो हम इस पे मतलब चीजें अलग हो सकती थी, हम इसके फेवर में बात कर सकते थे। जो चाइनीज एम्बेसडर है उन्होंने बोला कि भाई एकदम से ही फ्राइडे इवनिंग को इसके ड्राफ्ट को सर्कुलेट किया गया, एकदम से ही इसके कंसल्टेशंस भी ठीक से नहीं हुए, आप इसको पास कराने लगे तो इतने अर्जेंट बेसिस पे आप क्यों पास करा रहे हो। फिर शायद कुछ सोर्सेज से ये भी बात निकल के आ रही है कि ये पर्टिकुलर जो resolution था वो इंडिया की प्रेसिडेंटशिप के अंदर पास हुआ है, मतलब इस पे वोटिंग पड़ी है, तो ये सब इंडिया के पर्पस को ही सर्व कर रहा है, ओवरऑल इंडिया के व्यू पॉइंट को दिखा रहा है Taliban के अगेंस्ट। तो ये तरीके की पॉलिटिक्स आपकी रशिया चाइना ने यहाँ पे करनी शुरू कर दी। मतलब ओवरऑल आप इतना समझ लो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में Taliban से रिलेटेड कुछ नहीं होने वाला है, ये बात तय है। तो ये जो पंद्रह में से तेरह कंट्रीज ने इसको स्पॉन्सर कर दिया, इससे होने कुछ वाला नहीं, इससे Taliban पे प्रेशर नहीं पड़ने वाला है। हाँ, प्रेशर बस इतना पड़ेगा कि भाई पैसे ब्लॉक्ड हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से, आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, और जो भी अफगानिस्तान के फॉरेन रिजर्व हैं वो फॉरेन में ब्लॉक पड़े हुए हैं। बाकी रशिया चाइना की पूरी मदद है यहाँ पे Taliban को, हालांकि वो भी कोई दान धर्म में मदद नहीं कर रहे हैं। रशिया को वेपन भेजना है, चाइना को अपना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बनवाना। तो ये दो जियोपॉलिटिकल न्यूज सिंपल भाषा में मैंने आपके साथ डिस्कस की। Thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। अच्छा लग रहा है काम तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे चाहें तो फॉलो कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ, Telegram Group जरूर ज्वाइन कर लीजिए। जो भी अपडेट्स हैं वो आपको Telegram Group में मिल जाएंगे।